नमस्ते। हिंदी की क्लास में और स्कूल की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। हमने दो अक्षर के शब्द सीखे। हमने ये सीखा कि जब ये दो अक्षर साथ में मिलते हैं तो वो बनाते हैं दो अक्षर के शब्द। उसके बाद में हमने सीखा दो और उससे अधिक शब्द जब ये साथ में मिल जाते हैं तो वो बन जाता है वाक्य। लास्ट क्लास में हमने देखा वाक्य को लिखते कैसे हैं और उसे पढ़ते भी कैसे हैं। चलो आज हम थोड़े और वाक्य देखेंगे और उसे लिखते कैसे हैं और उसे पढ़ते कैसे हैं वो भी सीखेंगे। तो चलो सीखते हैं दो शब्दों के वाक्य और उसके साथ ही साथ हम तीन शब्दों के वाक्य भी सीखेंगे और उसे लिखते कैसे हैं वो भी सीखेंगे। उसके लिए आपको क्या चाहिए? Correct, Sulekhmala B book. In Sulekhmala B book we will practice writing and reading of sentences. To practice reading and writing our sentences, we need Sulekh Mala B book. On page number 1919 and 2020, we will practice reading and writing of sentences. First, we will write today's date on both the pages. Then we will read the sentence. N, L, नल, प, र, पर, च, ल, चल, नल पर चल, प, त्र, पत्र, पढ़, पढ़, पत्र पढ़, फल चख, फल चख। एक बार रीडिंग प्रैक्टिस हो जाए फिर हम देखेंगे उसे लिखना कैसे है। पहले हम लिखेंगे न, ल, ये दोनों अक्षर है, उसको एक साथ में मिलाया तो वो बन गया शब्द। प, र, पर, नल पर, च, ल, नल पर चल, ये हो गया एक सेंटेंस। हमारा दूसरा सेंटेंस है पत्र पढ़। उसके लिए हम लिखेंगे प और उसके बाद में लिखेंगे त्र, पत्र प ढ, पत्र पढ़। एक बार ये दूसरा सेंटेंस लिखने की अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए फिर हम अब हमारा तीसरा वाक्य लिखेंगे। तीसरा वाक्य, तीसरा सेंटेंस है फ, ल। ये दोनों जब तक लाइन नहीं बनती है वो अक्षर है, और अगर एक एक लाइन है तो वो दो अक्षर हो गए, परंतु जब भी दोनों अक्षरों को साथ में मिला के एक ही लाइन बनाते हैं वो होता है शब्द। फल च, ख, फलचक। ऐसे आपको अच्छे से पूरे पेज पे ये सेंटेंसेस पढ़नी, पढ़ने हैं और उसे लिखने हैं। फिर पेज नंबर 2020 पे भी आज की डेट लिखनी है और ऐसे हमको वाक्य लिखने की प्रैक्टिस करनी है। पहले आपको बस लिखना है, फिर थोड़ी सी जगह छोड़ के पर चढ़, बस पर चढ़, ऐसे बोलते जाना है, मतलब पढ़ते जाना है और लिखते जाना है। यज्ञ कर, यज्ञ कर, रथ पर चल, रथ पर चल। यहाँ आपको ये चीज ध्यान में रखनी है, जो भी शब्द और अक्षर जिसमें सर्कल आता है उसे वो सर्कल को छोड़ देना है। स्लीपिंग लाइन उसके ऊपर से नहीं जाएगी। यहाँ तक छोड़ के फिर यहाँ करना है, ये सर्कल को छोड़ देना है, ऐसे लिखना है, रथ पर चल। ऐसे आपको ये दोनों पेज अच्छे से राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। मुझे आशा है बच्चों आपको वाक्य पढ़ते कैसे है और लिखते कैसे है वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।